Delhi high court ने बुधवार को एक कोचिंग सेंटर के बेसमेंट में डूबकर यूपीएससी की तैयारी कर रहे 3 अभ्यर्थियों की जान गंवाने पर अधिकारियों को फटकार लगाई है। हाई कोर्ट ने कहा कि जब मुफ्तखोरी की संस्कृति के कारण टैक्स कलेक्शन नहीं होता है तो ऐसी दुर्घटनाएं होना एक आम बात हो जाती है। दिल्ली हाई कोर्ट ने दिल्ली नगर निगम के आयुक्त, दिल्ली पुलिस के उपायुक्त और मामले की जांच कर रहे पुलिस अधिकारी को नोटिस जारी कर शुक्रवार को जवाब मांगा है। साथ ही नगर निगम को कहा है कि वो शुक्रवार तक ओल्ड राजेंद्र नगर के नाले को साफ करवाएं। कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश मनमोहन और न्यायमूर्ति तुषार राव गेडेला के पीठ में कहा गया कि एक अजीब जांच चल रही है जिसमें कार चलाने वाले राहगीर के खिलाफ पुलिस कार्रवाई कर रही है, लेकिन एमसीडी अधिकारियों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। पीठ ने कहा कि बहुमंजिला इमारतों को चलाने दिया जा रहा है, लेकिन उसकी जल निकासी बिल्कुल भी नहीं देखी जा रही। पीठ ने दिल्ली सरकार को सुनाते हुए कहा कि आप मुफ्तखोरी की संस्कृति चलाते हैं, टैक्स कलेक्शन नहीं करना चाहते, तो ऐसा होना तो तय ही था। कोर्ट ने कहा कि मुफ्त वाली संस्कृति की वजह से सरकार के पास इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड करने का पैसा ही नहीं है। पीठ ने यह भी कहा कि इस घटना के लिए सभी हितधारक जिम्मेदार हैं, हम सभी शहर का हिस्सा हैं, यहाँ तक कि नाले खुलने व बंद होने के कारण भी हम ही लोग हैं, क्योंकि हम अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन नहीं कर पा रहे। अंतर सिर्फ ये है कि संबंधित प्राधिकरण हादसा होने के बाद एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाने की आदत हो गई है। पीठ ने कहा कि अभी पुलिस से अब तक उनके द्वारा उठाए गए कदमों की रिपोर्ट तलब की जा रही है, फिर उसके बाद विचार किया जाएगा कि मामले की जांच केंद्रीकृत जांच एजेंसी करेगी या फिर कोई किसी और डिपार्टमेंट को सौंपी जाएगी। गौरतलब है कि 27 जुलाई की शाम को ओल्ड राजेंद्र नगर में बाढ़ग्रस्त एक कोचिंग सेंटर के बेसमेंट में 3 सिविल सेवा उम्मीदवारों की जान चली गई और जांच के लिए एक उच्च स्तरीय समिति की मांग वाली याचिका पर सुनवाई चल रही है। जान गंवाने वालों में उत्तर प्रदेश की 25 वर्षीय श्रेया यादव, तेलंगाना की 25 वर्षीय तान्या सोनी और केरल के 24 वर्षीय नेविन डेवलिन शामिल थे। ऐसे अपडेट्स के लिए देखते रहिए News World India.